Hello everyone, welcome to study with Gyan Prakash. तो दोस्तों UPPCS, ROARO और bpsc tre 3 के साथ साथ अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए यह नवंबर का कंप्लीट जिस्ट है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि आपकी यूपीपीसीएस की परीक्षा यह 22 दिसंबर को होनी है और बीपीएससी की परीक्षा ये भी दिसंबर के महीने में ही होने जा रही है। तो इसके लिए लास्ट थ्री मंथ्स सबसे इम्पोर्टेंट होंगे, जिसमें से नवंबर भी एक है। तो ये वीडियो नवंबर को समर्पित है और इसमें नवंबर के जितने भी बहुत ही अच्छे प्रश्न बन सकते हैं, जिनके पूछे जाने की संभावना सर्वाधिक है, उनको हम यहाँ पर वन शॉट में देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और पहला क्वेश्चन जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा, उष्णकटिबंधीय तूफान। ध्यान से रखिएगा ये बात कि जो ट्रामी है ना, एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जाएगा इस प्रकार से कि ट्रामी जो कि वियतनाम में आया था वह किस प्रकार का तूफान था। ऐसे प्रश्न और इसी प्रकार के प्रश्न अब पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो ट्रॉमी जिसने वियतनाम को हिट किया था, तो यह किस प्रकार का तूफान था? तो यह एक उष्णकटिबंधीय तूफान था, ये आप याद रखिएगा। और इसके पहले यही जो ट्रॉमी नामक तूफान आया था ये फिलीपींस में भी आया था। अच्छा, एक तूफान और याद रखिएगा, यागी। यागी नामक जो तूफान था ये भी वियतनाम और चीन में आया था और प्रभावित देशों को सहायता के लिए भारत ने एक ऑपरेशन चलाया था, उसका नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है, नाम होगा ऑपरेशन सद्भाव। तो एग्जाम में ये प्रश्न भी आ सकता है कि जो ऑपरेशन सद्भाव चलाया था भारत ने, यह किस देश में चलाया था या किस तूफान के बाद हुई तबाही के सहायता के लिए चलाया था। तो इसका नाम याद रखिएगा, ऑपरेशन सद्भाव। ये चलाया गया था यागी नामक तूफान के बाद, कहाँ पर? वियतनाम और चीन में। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस देश ने बैलिस्टिक मिसाइल हासोंग 19, क्या नाम है, हासोंग 19 का सफल परीक्षण किया? तो हासोंग 19 का जो सफल परीक्षण किया गया था ये नॉर्थ कोरिया में किया गया था, जहां पर फिलहाल तो जनजीवन मतलब बहुत ही ख़राब स्थिति है। और आपको ये भी पता है कि यहाँ का जो तानाशाह है उसका नाम है किम जोंग उन, ठीक है। और राजधानी कहाँ पर है? तो प्योंगयांग है। नॉर्थ कोरिया में हासोंग 19 नाम का जो बैलिस्टिक मिसाइल है इसका सफल परीक्षण किया गया है। रेंज इसकी 1000 किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस शहर में गुजरात के सबसे बड़े वेस्ट एनर्जी प्लांट की शुरुआत की गई है? अब देखो, ये गुजरात का सबसे बड़ा वेस्ट एनर्जी प्लांट है, इसकी शुरुआत अहमदाबाद में की गई है। अगला क्वेश्चन है, एनालॉग स्पेस मिशन, ये नाम याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, एनालॉग स्पेस मिशन जो कि इसरो ने लेह में बनाया है। तो एग्जैक्टली ये जो एनालॉग स्पेस मिशन है ये क्या है, ये आप ध्यान रखना कि लेह में बनाया गया एक ऐसा स्थान है जहाँ पर आकाशीय पिंड के माहौल की जैसी वहाँ पर स्थितियाँ जो हैं वो पैदा की गई हैं। और यहाँ पर जो स्पेस ट्रेवलर होते हैं, अंतरिक्ष यात्री, उनको ट्रेनिंग दी जाती है। तो एनालॉग स्पेस मिशन ये कहाँ पर स्थित है? लेह में स्थित है, लद्दाख में। और इसे बनाया किसने है? इसरो ने। यहाँ पर क्या होता है तो जो स्पेस ट्रेवलर हैं, अंतरिक्ष यात्री हैं, उनको ट्रेनिंग दी जाती है। और एनालॉग स्पेस मिशन में इसरो ने सहायता ली थी आईआईटी बॉम्बे की। अगला क्वेश्चन देखिए, अंडर 19 वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2024 से संबंधित है। अंडर 19 वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2024 आयोजन इसका अक्टूबर के महीने में किया गया था, 26 अक्टूबर से लेकर 2 नवंबर के बीच में। और कहाँ पर किया गया था? कोलोराडो में किया गया था, ठीक है, कोलोराडो में, अमेरिका में इसका आयोजन किया गया था। और जो मेडल टैली है, मेडल की सूची है, उसमें पहले स्थान पर कौन है? इंग्लैंड है। और दूसरे स्थान पर है हमारा प्यारा भारत, ये याद रखना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये अनीस सरकार की तस्वीर है, बहुत ही प्यारे हैं, देखने में भी बहुत ही अच्छे लग रहे हैं ना अनीस सरकार। इनकी उम्र बड़ी कम है, 3.8 साल के हैं, मतलब अभी 4 साल इनके पूरे नहीं हुए हैं। लेकिन अगर आप देखेंगे तो फीडे के ये रेटेड शतरंज खिलाड़ी बन चुके हैं भाई साहब। इसके पहले ये खिताब जो था वो 5 साल के तेजस तिवारी के नाम था, लेकिन अब अनीस भैया इस दुनिया में सबसे कम उम्र के शतरंज खिलाड़ी बन चुके हैं जो कि फीडे से रेटेड हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, इनका नाम हो सकता है एग्जाम में एग्जामिनर पूछ ही ले आपसे, तो क्या करेंगे। दीपम 2.0 योजना, यह आंध्र प्रदेश में चलाई गई योजना है। ये आपकी जो उज्ज्वला योजना है उसी से मिलती जुलती योजना है दीपम 2.0। यह योजना आंध्र प्रदेश की योजना है और इसमें क्या होगा कि एक साल में 3 गैस सिलेंडर मुफ्त दिए, मुफ्त मिलेंगे। 3 गैस सिलेंडर जो हैं वो मुफ्त दिए जाएंगे दीपम 2.0 योजना के अंतर्गत। अब आपको ये बताना है कि आंध्र प्रदेश के वर्तमान में, बहुत ही आसान प्रश्न है ना, कि सीएम कौन है, ये बता दो। जी ट्वेंटी समिट 2024 बहुत ही इंपॉर्टेंट। जी ट्वेंटी समिट 2024 इसका 19वां संस्करण कहाँ पर हुआ? तो ब्राज़ील में हुआ, ये याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसकी एक थीम भी रखी गई कि एक न्यायपूर्ण दुनिया और एक टिकाऊ गृह का निर्माण, एक न्यायपूर्ण दुनिया और एक टिकाऊ गृह का निर्माण। 2025 में जो जी ट्वेंटी समिट होगी कहाँ पर होगी? तो ये साउथ अफ्रीका में होगी। जी ट्वेंटी में कुल मिला के 19 देश हैं, जिसमें 19 देश plus European country, European Union, European country और अफ्रीकन यूनियन, ठीक है। थोड़ा सा हिंदी अंग्रेजी मिक्स हो रहा था ना तो हंसी आ गई। तो मतलब 19 देश हैं और ईयू है इसमें, यूरोपियन यूनियन है और अफ्रीकन यूनियन है, एयू। तो इस प्रकार से देखेंगे तो अब जो आपका जी ट्वेंटी था ना, इसमें कुल मिला के 21 देश प्लस संगठन शामिल हो चुके हैं, क्योंकि इनको तो आप संगठन ही कहेंगे ना। तो चलो आगे बढ़ते हैं। और हाँ, ये भी याद रखना कि जी ट्वेंटी समिट 2023 का आयोजन कहाँ पर हुआ था, चलो बता दो कहाँ पर हुआ था।
हाल ही में किस देश के मतदाताओं ने जनमत संग्रह में नए संविधान को मंजूरी दी है? तो भाई साहब लोग कह रहे हैं कि हमारे देश में नया संविधान बनना चाहिए, और ये संविधान कहाँ पर बना बनेगा? तो ये बनेगा गैबून में। कहाँ पर? गैबून। गैबून की राजधानी कई बार एग्जाम में पूछ लेता है, पूछता है भाई साहब बताओ गैबून की राजधानी कहाँ पर है? तो बड़ी ही अजीब सी नाम है, लिब्रेविल। लिब्रेविले पढ़ लो या लिब्रेविल पढ़ लो, मुझे तो आता नहीं है, आप बताओ क्या पढ़ोगे इसे, या L I B R E V I double L E, Libreville है क्या कि लिब्रेविल है? ठीक है, जो भी है याद रखना, इंपॉर्टेंट है गैबून। और इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 दो लोगों को दिया गया है। इनके नाम हैं, दोनों ही देखो बड़े अच्छे व्यक्ति हैं। एक हैं डैनियल बोरेनबोइम, तो डैनियल बोरेनबोइम ये जो है ना ये पियानो वादक हैं, और एक हैं Ali Abu Awwad, Ali Abu Awwad triple A, ये एक, एक फिलिस्तीनी शांति कार्यकर्ता हैं। इन दोनों को दिया गया है इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार, क्योंकि दोनों ने शांति फैलाने में बहुत प्रयास किया है, बहुत मेहनत करी है। हिंगोट क्या है जानते हो? हिंगोट एक फ्रूट होता है, एक फल होता है, और ये कहाँ पर मिलता है? तो मध्य प्रदेश में मिलता है। तो दिवाली के दिन क्या होता है कि हिंगोट जो फ्रूट होता है ना, उसके अंदर कुछ रख कर फेंका जाता है, तो इसे कहते हैं हिंगोट उत्सव। तो ये जो हिंगोट उत्सव है यह मध्य प्रदेश में मनाया जाता है, इसको आप याद रखना। एक और त्यौहार का नाम याद रख लेना, सुरबाला। एग्जाम में आ, आ सकता है कि सुरबाला महोत्सव कहाँ पर मनाया गया, तो यह लद्दाख का महोत्सव है, लद्दाख में मनाया जाता है ये महोत्सव। इसका नाम बड़ा प्यारा लगता है मुझे, सुरबाला। इसी प्रकार से एक नाम और है, चलो नाम याद रखो, निंगोल चक्कोबा त्यौहार। क्या नाम है इसका? बड़ा ही अच्छा नाम इसका भी है, निंगोल चक्कोबा। निंगोल चक्कोबा ये कहाँ पर मनाया जाता है? तो ये त्यौहार है मणिपुर का। एक और है बलि पधामी। बलि पधामी उत्सव का आयोजन क्या यहाँ पर किया गया है? तो कर्नाटक में। ठीक है, सुरबाला लद्दाख, निंगोल चक्कोबा मणिपुर, बलि पधामी कर्नाटक। और हाल ही में भारतीय तटरक्षक गश्ती बल के लिए दो स्वदेशी तेज गश्ती पोत, इनके नाम हैं आपके अदम्य और अक्षर। तो ये जो अदम्य और अक्षर हैं, एग्जाम में प्रश्न ये पूछेगा कि अदम्य और अक्षर क्या है, तो आप ये बता देना कि यह भैया दो स्वदेशी तेज गश्ती पोत हैं और इनका अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो गोवा में किया गया है। ठीक है, और इन्हें बनाया भी गया है भारत में ही, गोवा शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा इसे बनाया गया है। स्वदेशी है तो गोवा में ही बनेगा, मतलब भारत में ही बनेगा। ठीक है, आईएमएफ के अनुसार भारत के दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने की संभावना कब तक है? तो भारत जो है ना 2025 तक, बस दो चार महीने में हम दुनिया की चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहे हैं। यहाँ पर आईएमएफ ने बात कह दी है तो हम बिल्कुल मान के चलते हैं। ठीक है, आप भी मान के चलो।
हाल ही में कोलिंस डिक्शनरी के द्वारा 2024 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया गया है। किस वर्ड को? 2024 का जो वर्ड ऑफ द ईयर है ये कहा गया है ब्राट को, ठीक है। हालांकि मुझे पता नहीं है कि ये ब्राट जो है इसका प्रयोग कहाँ पर हम लोगों ने किया और इतना ज़्यादा इतना ज़्यादा कर लिया कि कोलिंस डिक्शनरी ने इसे वर्ड ऑफ द ईयर बना लिया। अच्छा मुझे बताओ आप कि ये जो ब्राट है इसका उपयोग कहाँ पर होता है, किस लिए होता है? गूगल कर लो, इसका आंसर मैं आपको पहले कमेंट में दे दूंगा, ठीक है। छिहत्तरवें गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी 2025 को हम छिहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाएंगे। तो मुख्य अतिथि कौन बनेंगे? तो बन जाएंगे इंडोनेशिया के जो वर्तमान प्रेसिडेंट हैं प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है। तो याद रखना प्रबोवो सुबियांतो ये 2025 को हमारा जो 26 जनवरी है गणतंत्र दिवस, उस दिन मुख्य अतिथि बनकर आ रहे हैं प्रबोवो सुबियांतो, ठीक है। हाल ही में पहले एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन, अब ये पहला है तो इम्पोर्टेंट है, पूरे एशिया का ये पहला बौद्ध शिखर सम्मेलन है। पहला एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन नई दिल्ली में होने वाला है। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो गया भाई साहब, क्योंकि एक तो दिल्ली में हो रहा है भारत में, ये पहला एशियाई बौद्ध शिखर सम्मेलन है 2024 का, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है नई दिल्ली में। तो मुझे लगता है ये एग्जाम में आएगा आएगा तो इसको रट लेना, ठीक है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस 2024 का मनाया गया। देखो ये अंतर्राष्ट्रीय बायोस्फीयर रिजर्व दिवस के बारे में बात हो रही है, ये मनाया गया था 3 नवंबर को, ठीक है। और हाल ही में जारी वैश्विक ग्लोबल एआई तैयारी सूचकांक, इसको अंग्रेजी में याद रखना, ये आसान पड़ेगा आपको, यानी कि ग्लोबल एआई प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स, इसको जारी कौन करता है? ये आपका जो है आईएमएफ के द्वारा जारी होता है। और भारत जो है ना, ये जो आईएमएफ का ग्लोबल एआई प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स है, भारत इसमें 72वें स्थान पर है। टॉप पर सिंगापुर है, फिर डेनमार्क है, फिर यूएसए है, ठीक है। इसके बाद है कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा के 7वें सत्र का आयोजन, आपको पता ही है आईएसए के बारे में, इंटरनेशनल सोलर एलायंस, इसका जो 7वां सत्र था ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। इसके बारे में कुछ और पढ़ेंगे आगे, ठीक है। जैसे कि आईएसए का 100वां देश कौन सा बना था, 101वां कौन सा बना था, 2वां कौन सा बना था, एक सौ तीन, तीन, <laughs> एक सौ तीनवां कौन सा बना था, एक सौ चौथा कौन सा बना था, सब पढ़ेंगे, ठीक है। थोड़ा सा ध्यान रख लो। अच्छा, मैंने अपने ना ट्विटर अकाउंट पर पूछ लिया था कि ये बताओ कि माउंट लेबो टोबी लाकी लाकी का ज्वाला, अब मैंने बस इतना पूछा था कि ये बताओ लेबोटोबी लाकी लाकी का नाम आपने सुना है? तो वहाँ पर लोगों ने बड़े अजीब अजीब कमेंट किए। एक भाई साहब ने लिखा था कि लग रहा है कि गली में कोई लौकी बेचने वाला आया है जो कि टोपी भी बेच रहा है, ठीक है। तो ऐसे ऐसे कमेंट आते हैं। फिलहाल नाम याद रख लेना क्योंकि यहाँ पर बार बार विस्फोट हो रहा है इसमें, ठीक है। लेबोटोबी लाकी लाकी में बार बार विस्फोट हो रहा है। ये एक ज्वालामुखी पर्वत है, कहाँ पर मिलता है ये? इंडोनेशिया में। तो इंडोनेशिया का जो ज्वालामुखी है, नाम इसका लेबोटोबी लाकी लाकी, इसमें बार बार विस्फोट हो रहा है। कई बार ये मतलब इसी साल 2024 में ही मतलब दो तीन बार इसमें विस्फोट हो चुका है। तो नाम याद रखना, हो सकता है कि एग्जाम में पूछ ही ले आपसे, और बाद में आप यहाँ पर टोबी को टोपी पढ़ लेंगे, लाकी को लौकी पढ़ <laughs> चलो, हाल ही में भारत और किस देश के बीच विनबैक्स 2024 अभ्यास का आयोजन किया गया है? तो नाम देखो यहाँ पर है ना, वी आई एन, वियतनाम और India, V I N bilateral exercise है ये। तो भारत और वियतनाम के बीच में हुआ, ये तो कंफर्म हो गया, नाम से ही स्पष्ट है, नाम में ही दिया गया है उत्तर इसका। और ये इसका पांचवा संस्करण था, ये याद रखना। और इसका आयोजन नवंबर में 4 से 23 नवंबर तक किया गया था। कहाँ पर किया गया ये याद रखना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अंबाला और चंडीगढ़ में किया गया था। पहला संस्करण इसका जो था ना वो 2018 में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो मध्य प्रदेश में हुआ था, जबलपुर में। ठीक, इतनी बातें याद हो गई। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में सूचना के अधिकार संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखी गई है? मतलब ये बात यहाँ पर हो रही है आरटीआई म्यूजियम के बारे में। तो आरटीआई म्यूजियम ये खोला गया है राजस्थान के ब्यावर में, ठीक है, ये याद रखना आप। रॉयल एनफील्ड ने एक ईवी ब्रांड, मतलब कि एक आपका जो आ, होता है ना बैटरी वाली मोटरसाइकिल को लॉन्च किया है, ईवी ब्रांड, उसका नाम होगा फ्लाइंग फ्ली। क्या नाम होगा? Flying Flea. Madhya Pradesh cabinet ने राज्य सेवाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत नौकरी का आरक्षण दे दिया है? तो मध्य प्रदेश कैबिनेट ने अपने राज्य सेवाओं में महिलाओं को 35% का आरक्षण दे दिया है कि अगर हमारे यहाँ 100 सीटें होंगी तो उसमें हम 35 महिलाओं को नौकरी देंगे। तो बहुत अच्छी बात है ना। खैर, भारत में उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए मेधावी छात्रों को ऋण देने के लिए भारत सरकार ने कौन सी योजना शुरू की है? तो अगर आप हायर एजुकेशन में मतलब आप पढ़ाई लिखाई करना चाहते हैं, आप पीजी करना चाहते हैं या फिर डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, रिसर्च करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको प्रधानमंत्री विद्या लक्ष्मी योजना के अंतर्गत ऋण प्रदान किया जाएगा। और इसमें ब्याज में भी काफ़ी जो है मतलब बहुत कम ब्याज आपको देना पड़ेगा। हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका के राष्ट्रपति बन गए हैं। एग्जाम ये पूछ लेगा आपसे कि किस क्रम के बने हैं, तो सैंतालीसवें क्रम के। और इनकी जो पार्टी है वो रिपब्लिकन पार्टी है। अच्छा, आप मुझे ये बताओ कि जो डोनाल्ड ट्रंप हैं, इनका जो इलेक्शन सिंबल था वो क्या था, चुनाव चिन्ह क्या था? ठीक है, ये बता दो। तो थोड़ा सा आप लोग जाना करो ये सब चीज़ें, ये ज़रूरी चीज़ें हैं, ठीक है। हाल ही में पहली बार, अच्छा आपको बता देता हूँ यहाँ पर, देखो यहाँ पर ना सिर्फ दो पार्टी होती हैं अमेरिका में, बस दो पार्टी हैं, एक डेमोक्रेटिक है और एक रिपब्लिकन है। तो डेमोक्रेटिक पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है वो नीले रंग का गधा है और रिपब्लिकन पार्टी का लाल रंग की हाथी है, ठीक है। तो बस यही दोनों याद रखना। हाल ही में पहली बार बर्फबारी के कारण चर्चा में रहा अल जौफ रेगिस्तान कहाँ स्थित है? अब देखो यहाँ पर पानी तो बरसता नहीं था, अब इस बार स्थिति ये हो गई कि यहाँ पर बर्फबारी हो रही है, ठीक है। अभी कुछ दिन पहले न्यूज आई थी कि जो ध्रुवों पर जमी बहुत ही कई किलोमीटर मोटी बर्फ थी, पिघल रही है, वहाँ पर हरियाली आ रही है। दुनिया भाई साहब बहुत खतरे में है और आने वाले दिनों में क्या होने वाला है पता नहीं चलने चलेगा किसी को। और इसलिए मैं कहता हूँ कि ग्लोबल वार्मिंग को अगर कंट्रोल नहीं किया गया तो इंसान का अस्तित्व ही खतरे में है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिलहाल बर्फबारी हुई थी अल जौफ रेगिस्तान में, ये सऊदी अरब में स्थित है। तो क्योंकि पहली बार हुई ना यहाँ पर, अब मतलब समझ लो कि पहली बार यहाँ पर बर्फ़ गिर रही है, कभी बर्फ़ नहीं गिरी यहाँ पर। हाल ही में जारी हैनले पासपोर्ट इंडेक्स 2024 में भारत कौन से स्थान पर है? आपको समझ में आता होगा ना कि ये बार बार जो है इंडेक्स बदलता रहता है, एक साल में कितनी बार जारी होता है? तो तीन बार भाई साहब, ये तीन बार जारी होता है। अक्टूबर में जब जारी हुआ ना तो बता दिया गया कि भारत तिरासीवें स्थान पर है, ठीक है। तो ये याद रखना। हाल ही में विशेष शिक्षा क्षेत्र स्पेशल एजुकेशन जोन ये बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश के किन किन शहरों में बनेगा? तो छह जिलों में बनेगा, लखनऊ में, गोरखपुर में, अयोध्या में, आगरा, गौतम बुद्ध नगर और बुंदेलखंड में। अगला क्वेश्चन होगा, हाल ही में न्यूट्रिनो का अध्ययन करने के लिए चर्चा में रहा जूनो वेधशाला, जूनो ऑब्जर्वेटरी का संबंध किससे है? तो ये जो जूनो ऑब्जर्वेटरी है इसका संबंध चीन से है। और ये जो जूनो वेधशाला लगाई गई है ये न्यूट्रिनो, आपको पता होगा न्यूट्रिनो के बारे में, यह एटम का एक हिस्सा होता है और उसी के अध्ययन के लिए चीन ने इसको लगाया है। जूनो मतलब जे यू एन ओ मतलब जियांगमेन अंडरग्राउंड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी, तो जियांगमेन में इसे लगाया गया है, ये स्थान का नाम हो गया। बाकी यहाँ पर अंडरग्राउंड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है। भारत में कहाँ पर न्यूट्रिनो वेधशाला स्थापित की जाएगी? तो थेनी में की जाएगी, तमिलनाडु में। तो आजकल न्यूट्रिनो पर शोध चल रहे हैं दुनिया के लगभग हर देश में, तो भारत भी पीछे नहीं है। तमिलनाडु के थेनी में लगेगी न्यूट्रिनो वेधशाला। राष्ट्रीय कैंसर जागरूकता दिवस मनाया गया था अभी हाल ही में सात नवंबर को, कई बार एग्जाम में पूछा गया है तो इसे शामिल कर लिया मैंने इस वीडियो में। हाल ही में लॉन्च भारत की पहली रेड डॉट साइट पिस्टल का नाम क्या है? रेड डॉट साइट पिस्टल, इसका नाम है फैंटम। इसका निर्माण किया गया है कर्नाटक की कंपनी है एस्ट्रे डिफेंस के द्वारा। यह एक पिस्तौल है भाई साहब, ठीक है। किस राज्य ने नए डीजीपी नियुक्ति नियम लागू किए हैं? तो उत्तर प्रदेश ने उत्तर प्रदेश में अब क्या होगा कि जो डीजीपी बनेंगे उनकी नियुक्ति सरकार अब खुद करेगी, ठीक है। अब सरकार जो है वो यूपीएससी पर निर्भर नहीं रहेगी। हाल ही में किस देश ने 16 वर्ष से कम आयु के लिए सोशल मीडिया पर प्रतिबंध लगाया है? तो 16 साल से कम आयु है तो फिलहाल तो ना तो फेसबुक चलेगा ना आपका, अभी जो ऑस्ट्रेलिया में ना आपका टिकटॉक चलता है, यहाँ पर तो नहीं चलता है, ऑस्ट्रेलिया में चलता है, तो वो भी नहीं चला सकेंगे। मतलब अगर 16 साल से कम उम्र है ना फेसबुक चलेगा, ना एक्स चलेगा, ना टिकटॉक चलेगा, ना कुछ भी नहीं चला सकते। और ये व्यवस्था जो है वो कंपनियों को स्वयं करनी पड़ेगी, 16 साल से कम उम्र के बच्चे। मुझे लगता है ये व्यवस्था अच्छी है, आपको क्या लगता है कमेंट करके बताइएगा। November 2024 में आस्ट्रा हिंद, आस्ट्रा हिंद पढ़ लो, आस्ट्रा हिंद संयुक्त सैन्य अभ्यास कहाँ पर आयोजित किया गया? तो पुणे में। आस्ट्रा हिंद मतलब यहाँ पर जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच हुआ होगा, तो हाँ बिल्कुल सही है, ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच आयोजित यह तीसरा युद्धाभ्यास था आस्ट्रा हिंद, और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो पुणे में किया गया, ठीक है। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किनके सम्मान में अगले एक वर्ष तक जनजातीय गौरव वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की है? जनजातीय गौरव वर्ष, तो बिरसा मुंडा जी जिनको भगवान की संज्ञा भी दी जाती है, तो उन्हीं के सम्मान में अगले एक वर्ष तक जनजातीय गौरव वर्ष के रूप में मनाया जाएगा। इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा की गई है। और आपको याद होगा कि जनजातीय गौरव दिवस भी होता है 15 नवंबर को। बिरसा मुंडा, ये नाम आपने बहुत सुना होगा, बिरसा मुंडा जनजाति नायक थे और एक किताब आई है बिरसा मुंडा जनजाति नायक, ये किताब लिखी गई है प्रोफेसर आलोक चक्रवाल के द्वारा। दिल्ली में जो सराय काले खां चौक था उसका भी नाम बदलकर बिरसा मुंडा जी के नाम पर ही कर दिया गया है। हाल ही में टी ट्वेंटी में लगातार दो शतक लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं संजू सैमसन। तो टी ट्वेंटी में लगातार दो शतक लगाया इन्होंने, ठीक है। इसके बाद देखते हैं, ये तस्वीर याद रखना, ठीक है, ये उर्मिलेश जी हैं। उर्मिलेश जी को एक पुरस्कार मिला है, पांचवां कुलदीप नैयर स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार मिला है। किसको? उर्मिलेश जी को। फिक्की के नए अध्यक्ष बन गए हैं हर्षवर्धन अग्रवाल। फिक्की के नए अध्यक्ष बने हैं हर्षवर्धन अग्रवाल। और पुष्कर मेला, अच्छा ये एक आपको डिफरेंस बता देता हूँ, पहले याद रखना। एक होता है आपका पुष्कर मेला, ठीक है। तो अगर बात हो जाए कि जो आपका पुष्कर मेला है ये कहाँ पर लगता है, तो ये लगता है आपका राजस्थान में। जबकि एक आपका होता है पुष्कर महोत्सव, ठीक है। तो अगर पुष्कर महोत्सव की बात होगी तो याद रखना कि तब इसका उत्तर बदल जाएगा, तब इसका उत्तर हो जाएगा जम्मू कश्मीर, ठीक है। तो पुष्कर मेला राजस्थान में लग-, में लगता है और पुष्कर महोत्सव जम्मू में होता है, याद रखना। और पुष्कर की विशेषता ये है कि यहीं दुनिया का एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर भी है। भारत की पहली डिजिटल जनसंख्या घड़ी का उद्घाटन किया गया है बेंगलुरु में, ये भी याद रखना। अब फटाफट आप ये बताओ कि भारत की जो पहली वैदिक घड़ी है ये कहाँ पर लगाई गई है? आसान सा प्रश्न है, फटाफट इसका आंसर कर दो।
चलो अगला क्वेश्चन होगा, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। और हाल ही में किसे education world India school ranking 2024 से सम्मानित किया गया है? तो कुणाल दलाल जी को। कुणाल दलाल हैं, इनको education world India school ranking 2024 से सम्मानित किया गया है। बिम्स्टेक ऊर्जा केंद्र स्थापित किया जाएगा बेंगलुरु में। याद रखना कि बिम्स्टेक ऊर्जा केंद्र स्थापित होगा बेंगलुरु में। बिम्स्टेक के नए हेड बन गए हैं इंद्रमणि पांडे। और किस देश ने अपना पहला अंतरिक्ष रक्षा अभ्यास स्टार्ट किया है? तो पहला है तो इंपॉर्टेंट है, अंतरिक्ष रक्षा अभ्यास शुरू किया गया है खुद हमारे प्यारे भारत के द्वारा, और इसका नाम होगा अंतरिक्ष अभ्यास 2024। अब देखो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और क्वेश्चन ये है कि बुकर पुरस्कार 2024 किसने जीता है? तो देखो दो बुकर पुरस्कार होते हैं, आपको पता ही होगा। एक तो होता है, होता है आपका बुकर पुरस्कार, और दूसरा कौन सा होता है? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार। इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार। तो यहाँ पर बात किसकी हो रही है? बुकर पुरस्कार के बारे में हो रही है। तो बुकर पुरस्कार 2024 को जीत लिया है समंथा हार्वे ने। इन्होंने एक नॉवेल लिखा है ऑर्बिटल नाम से, और इसी नॉवेल के लिए इनको 2024 का बुकर पुरस्कार प्रदान किया गया है। और 2023 का जो बुकर पुरस्कार था किसको मिला था? तो ये मिला था आयरलैंड के एक लेखक हैं पॉल लिंच, पॉल लिंच को मिला था, और उनका जो नॉवेल था उसका नाम था प्रॉफिट सॉन्ग। ठीक है, हाल ही में किसने मिस टीन यूनिवर्स 2024 का खिताब जीत लिया है? तो तृष्णा रे, तृष्णा रे इन्होंने मिस टीन यूनिवर्स 2024 का खिताब जीता है। मतलब इसमें वो लड़कियां शामिल होती हैं जो 19 से कम होती हैं, मतलब 12 के बाद आप कहता है ना थर्टीन, थर्टीन से लेकर 19 के बीच में जिनकी उम्र होती है वो बनती हैं मिस टीन। तो तृष्णा रे बन गई हैं मिस टीन यूनिवर्स 2024। हाल ही में विश्व मधुमेह दिवस मनाया गया था, वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। ये 14 नवंबर को होता है। आपको पता ही है कि डायबिटीज़ लाइफ स्टाइल की बीमारी है। आप चाहें तो लाइफ स्टाइल बदल कर डायबिटीज़ को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप दवा खाओ, और दवा खाना अच्छी बात नहीं होती है। एग्जैक्टली इंसुलिन की गड़बड़ी की वजह से होता है मधुमेह, और इंसुलिन की खोज की गई थी सबसे पहले फ्रेडरिक बंटिंग के द्वारा। तो फ्रेडरिक बंटिंग ने 14 नवंबर को बताया था, और चौदह नवंबर सॉरी चौदह नवंबर को इनका जन्म हुआ था फ्रेडरिक बंटिंग का, जिन्होंने इंसुलिन की खोज की थी। तो उन्हीं की याद में प्रतिवर्ष 14 नवंबर को हम मनाते हैं विश्व मधुमेह दिवस। इस साल की थीम है ब्रेकिंग बैरियर्स ब्रिजिंग गैप्स। ठीक है, हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप ने किसे अमेरिका का रक्षा मंत्री बनाया है? मैंने आपको बताया ना कि डोनाल्ड ट्रंप ये अमेरिका के सैंतालीसवें क्रम के प्रेसिडेंट बन चुके हैं। उन्होंने एक रक्षा मंत्री बना दिया है पीट हेगसेथ को। अगर आप न्यूज़पेपर देखते होंगे ना तो पीट हेगसेथ को लेकर फिलहाल तो एक कंट्रोवर्सी भी चल रही है। कंट्रोवर्सी क्या है आप कमेंट कर दो, बाकी लोग पढ़ेंगे, और जो लोग इसे पढ़ेंगे वो इसे लाइक ज़रूर करेंगे।
हाल ही में किस देश ने भारत से सतह से हवा में मार करने वाली आकाश मिसाइल प्रणाली को खरीदा है? मैंने आपको बताया था ना कि यहाँ पर अगर हम बात करें इंटरनेशनल सोलर एलायंस के बारे में, तो इंटरनेशनल सोलर एलायंस का जो 104वां देश बना है कौन सा बना है, ये कमेंट करके बताओ पहले, फिर हम आगे आपको बताएंगे कि कौन सा बना है और क्यों मैं पूछ रहा हूँ, ठीक है। तो देखो हाल ही में किस देश ने भारत की सतह से हवा में मार करने वाली आकाश मिसाइल खरीदी? तो आर्मेनिया ने खरीदी है। भारत आर्मेनिया को 15 आकाश मिसाइल बेचने वाला है, ठीक है। और उत्तर प्रदेश में डबल डेकर इलेक्ट्रिक बस कहाँ पर चलाई गई है? तो लखनऊ में। और प्रधानमंत्री मोदी को डोमिनिक देश का सर्वोच्च सम्मान मिला है। तो इस शर्मा, ये जो डोमिनिक कंट्री है इसकी जो राजधानी है उसका नाम पूछ रहा है, तो Roseau, R O S E A U, Roseau, ये डोमिनिक कंट्री है, उसकी राजधानी है। कैरेबियन देश है डोमिनिका या डोमिनिक। तो यहाँ की सरकार ने प्रधानमंत्री मोदी को डोमिनिका अवार्ड ऑफ ऑनर देने की घोषणा की है, जो कि डोमिनिक का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार है। कौन कौन से देश भारतीय प्रधानमंत्री मोदी को सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार दे चुके हैं इस साल? तो आपको याद होगा रूस दिया था, पापुआ न्यू गिनी दिया था, फ्रांस और मिस्र। ये चारों देश 2024 में प्रधानमंत्री मोदी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दे चुके हैं। हाल ही में सर्पदंश को अधिसूचित रोग घोषित किया गया है तमिलनाडु में। क्यों किया गया है? ताकि मतलब पता चल सके कि जो सर्पदंश से डेथ्स हो रही हैं या लोग कितने लोगों को सांप काट रहा है, ताकि इस पर शोध हो सके कि कौन से वैरायटी के सांप ज़्यादा आक्रामक हो रहे हैं, उस हिसाब से जो एंटीवेनम है उसको बनाया जा सके। तो सर्पदंश को अधिसूचित रोग घोषित किया गया है तमिलनाडु राज्य के द्वारा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के सराय काले खान चौराहे का नाम बदलकर बिरसा मुंडा चौक कर दिया? तो मैंने बताया था आपको दिल्ली। और उत्तर प्रदेश की तंबाकू मुक्त ग्राम पंचायत कौन सी बन गई है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश की जो तंबाकू मुक्त ग्राम पंचायत है उसका नाम क्या है? ये है नंगली किठौर। नंगली किठौर यह मेरठ की ये ग्राम पंचायत है, जो कि भारत की नहीं उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की पहली तंबाकू मुक्त ग्राम पंचायत बन चुकी है। तो इस ग्राम पंचायत में कोई भी मतलब सदस्य तंबाकू का सेवन नहीं करता है। बड़ी शानदार बात है। मनोज बाजपेयी अभिनीत the fable ने अड़तीसवें लीड्स अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में कॉन्स्टेलेशन फीचर फिल्म प्रतियोगिता में सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार जीता है। तो देखो ये अड़तीसवां लीड्स अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव था और ये जो the fable नामक मूवी है ये बनाई है किसने? राम रेड्डी ने बनाई है। मूवी मैंने देखी नहीं है लेकिन देखूंगा ज़रूर, आप भी देखना, क्योंकि जो थोड़ी सी अवार्डेड मूवीज होती है ना उनको देखना चाहिए, बहुत कुछ सीखने को मिलता है। वैसे सप्ताह में एक दिन आप कोई एक अच्छी मूवी ज़रूर देखा करो, इससे ना आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। मूवीज़ बहुत ही रिसर्च के बाद बनाई जाती हैं जो अच्छी मूवीज़ होती हैं और आपको बहुत कुछ सिखाती हैं।
दुनिया का पहला सबसे अधिक ऊंचाई वाला पैरा स्पोर्ट्स सेंटर ये कहाँ पर बनेगा? तो दुनिया का सबसे अधिक ऊंचाई वाला पैरा स्पोर्ट्स सेंटर बनेगा लद्दाख में। और देखो जैल जीबी मेला का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो उत्तराखंड में जैल जीबी मेला। इसी प्रकार से बाली यात्रा उत्सव ये मनाया जाता है कहाँ पर? उड़ीसा में। हाल ही में मिस यूनिवर्स 2024 का खिताब जीत लिया है विक्टोरिया केयर थेलविग ने। नाम याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। मिस यूनिवर्स 2024 का खिताब किसने जीता है? विक्टोरिया केयर थेलविग ने। और ये कहाँ की हैं? तो ये डेनमार्क की हैं। और मिस यूनिवर्स का यह तिहत्तरवां संस्करण है, इसका आयोजन मैक्सिको में किया गया था। अब थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं क्योंकि हो सकता है कि इसमें से एक आध प्रश्न एग्जाम में मिल जाए और मुझे लगता है कि मिलेगा जरूर आपको। जैसे कि मिस वर्ल्ड 2024 का आयोजन मुंबई में किया गया था इस बार, यह इकहत्तरवां संस्करण था। याद रखना कि मिस यूनिवर्स का तिहत्तरवां और मिस वर्ल्ड का इकहत्तरवां संस्करण 2024 में आयोजित किया गया। तो मिस वर्ल्ड 2024 कौन बनी है? क्रिस्टीना पिस्कोवा बनी है। कहाँ की हैं? चेक गणराज्य की हैं। मिस यूनिवर्स 2023 कौन बनी थी? सेनिस पलासियो बनी थी, ये निकारागुआ की थी। और मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2024 ये बन गई हैं ध्रुवी पटेल। तो देखो मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2024 बनी है ध्रुवी पटेल। तो मिस इंडिया कौन बनी है? निकिता पोरवाल। कहाँ से हैं? उज्जैन से। मिस यूनिवर्स इंडिया 2024 बनी है रिया सिंघा, गुजरात से हैं। मिस ग्रैंड इंटरनेशनल 2024 बनी है रचेल गुप्ता, जालंधर से। और मिस एआई 2024 चुनी गई है कैंजा लेली, कहाँ? मोरक्को में। अब मोरक्को की हैं, ठीक है। किसे नाइजीरिया का दूसरा सर्वोच्च सम्मान grand commander of order of the Niger से सम्मानित किया गया है? तो नाइजीरिया देश का सर्वोच्च सम्मान है, नाम में नाइजर लिखा हुआ है। सम्मान का नाम क्या है? Grand commander of order of the Niger. ये सम्मान दिया गया है भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, ठीक है। हाल ही में रिजर्व बैंक ने किसे डी सिब के रूप में नामित किया है? डी सिब मतलब ये तीन बैंक हैं और ये जो तीनों बैंक हैं मतलब ये भारत की अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इन्हें डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक की संज्ञा दी जाती है। ये बैंक कौन कौन सी है? स्टेट बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक है और एचडीएफसी बैंक है। इंटरपोल का सेक्रेटरी जनरल बनाया गया है वाल्डेसी उर्केजा को। एग्जाम में पूछ सकते हैं कि इंटरपोल के सेक्रेटरी जनरल वाल्डेसी उर्केजा किस देश की हैं, तो ये ब्राजील के निवासी हैं, ठीक है। और गुरु घासीदास तिमोर पिंगला देश का छप्पनवां बाघ अभयारण्य बना है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गुरु घासीदास तिमोर पिंगला देश का छप्पनवां बाघ अभयारण्य बन चुका है। तो अब भारत में बाघ अभयारण्यों की संख्या कितनी हो गई है? 56 हो गई है। ये जो गुरु घासीदास तिमोर पिंगला बाघ अभयारण्य है यह किस राज्य में है? तो छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ का यह चौथा बाघ अभयारण्य होगा। अभी तक कौन कौन से थे? इंद्रावती, उदंती, अचानकमार और अब हो गया है गुरु घासीदास तमोर पिंगला।
और ये जो गुरु घासीदास तिमोर पिंगला बाघ अभ्यारण्य है, ये आपका छत्तीसगढ़ में एक कोरिया जिला है, कोरिया, उसी में यह स्थित है। और गुरु घासीदास तमोर पिंगला देश का तीसरा सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बनेगा, ये भी आप याद रखिए। हाल ही में भारत के अगले नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? तो भारत के मतलब सीएजी कौन बन गए हैं? तो के संजय मूर्ति। और 2024 वैश्विक मृदा सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो नई दिल्ली में, ये भी याद रखना। हाल ही में स्पेस एक्स ने भारत के किस कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया है? तो भारत का एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट है जिसका नाम है जी सेट एन टू। ये रट लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, थोड़ा भारी था तो इसके लिए हमें स्पेस एक्स एलन मस्क की जो कंपनी है उसकी सहायता लेनी पड़ी है। तो एलन मस्क की स्पेस एक्स कंपनी ने 18 नवंबर को फाल्कन 9 रॉकेट से भारत के जी सेट एन टू संचार उपग्रह को लॉन्च किया है। भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव IFFI का 55वां संस्करण गोवा में आयोजित किया गया था। याद रखना कि जो आपका फिफ्टी फिफ्थ IFFI था, इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? गोवा में किया गया, 20 नवंबर से 28 नवंबर तक। इक्यासी देशों की 180 अंतर्राष्ट्रीय फिल्में इसमें दिखाई गई हैं। अगला क्वेश्चन होगा इकतीसवीं एशिया प्रशांत आर्थिक सहयोग यानी कि APEC, इसे आप क्या कहेंगे? APEC कहेंगे। APEC के नेताओं की बैठक की गई है कहाँ पर? तो पेरू में। इसकी एक थीम रखी गई है सशक्तिकरण शामिल करना और बढ़ाना। अगले साल इसकी बैठक होगी साउथ कोरिया में। APEC मतलब फुल फॉर्म होता है एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन। इसकी स्थापना होती है 1989 में, हेडक्वार्टर इसका आपको मिलेगा सिंगापुर में। कुल मिला के अभी तक इसके 21 देश सदस्य बन चुके हैं। ठीक है, चेयरमैन का नाम क्या है? डीना बाउल्ट्रे। क्या नाम है? डीना बालू आरते। पढ़िए, क्या पढ़ेंगे आप, फिलहाल ये लिखा हुआ है, आप पढ़ लो। राष्ट्रीय प्राकृतिक चिकित्सा दिवस होता है 18 नवंबर को और 2018 से इसे मनाया जाता है। महात्मा गांधी को भारत में नेचुरोपैथी यानी कि प्राकृतिक चिकित्सा का जनक माना जाता है। अमेरिका के बेनेडिक्ट लस्ट को आधुनिक नेचुरोपैथी का जनक माना जाता है, ये भी याद रखना इंपॉर्टेंट है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने किस राज्य के बस्तर गांव को पर्यटन स्थल की सूची में शामिल किया है? तो बस्तर गांव को पर्यटन स्थल की सूची में शामिल किया गया है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा। यह जो बस्तर गांव है यह पड़ेगा छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिला में घुड़मारास गांव को संयुक्त राष्ट्र के विश्व पर्यटन संगठन ने दुनिया के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव की संज्ञा दी है। ये गांव कांगेर नेशनल पार्क के भीतर स्थित है। तो बड़ा ही खूबसूरत सा गांव है घुड़मारास गांव, ये याद रखना। ये कहाँ पर है? तो छत्तीसगढ़ में है। विश्व विरासत सप्ताह मनाया गया अभी हाल ही में 19 से 25 नवंबर तक। जैसा कि आप जानते हैं भारत में कुल जो वर्ल्ड, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स हैं, विश्व धरोहर स्थल हैं, उनकी संख्या 43 है। इसमें अगर आप देखेंगे तो 7 जो है ना वो प्राकृतिक हैं, एक जो है मिक्स है और बाकी जो आपके हैं 32। ये कैसे हैं? तो ये जो हैं 33, हाँ तैंतीस, तैंतीस जो है आपके ये सांस्कृतिक स्थल के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है, तो ये याद रखना आप। हाल ही में किस देश को वेल्स के हॉर्नबिल फेस्टिवल 2024 के लिए भागीदार देश घोषित किया गया है? मतलब वेल्स के साथ साथ जापान को हॉर्नबिल फेस्टिवल 2024 के लिए भागीदार देश घोषित किया गया है। आपको पता ही होगा कि हॉर्नबिल फेस्टिवल जो है ये नागालैंड में आयोजित किया जाता है और इसे सन 2000 से मनाया जाता है। 2024 में हॉर्नबिल का 25वां संस्करण होगा, ये भी आपको पता होगा। हॉर्नबिल जो है ना ये दो राज्यों का स्टेट बर्ड है, केरल का और अरुणाचल प्रदेश का, ठीक है। इसी प्रकार से याद रखना कि जो एक हॉर्नबिल फेस्टिवल है जो कि नागालैंड का है, लेकिन अगर पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल कहा जाए तो जो पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल है ये अरुणाचल प्रदेश का त्यौहार है, ठीक है। ये देखो क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2025 में भारत का स्थान कितना है, तो 10वां स्थान है। सीसीपीआई इंडेक्स 2025 भारत की रैंक कितनी है, 10वीं है। इसमें 1 2 3 स्थान खाली रखे गए हैं, 1 2 3 पर कोई नहीं है, चौथे स्थान पर डेनमार्क है। एक तरीके से डेनमार्क जो है सीसीपीआई इंडेक्स में टॉप पर है और भारत 10वें स्थान पर है। इसे जारी कौन करता है, तो जर्मन वॉच के द्वारा इसे जारी किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 2025 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स और पैरा गेम्स कहाँ पर होंगे? तो पैरा गेम्स पहली बार हुए थे नई दिल्ली में, आपको याद होगा, अ, 2023 में आयोजित किए गए थे। और अब 2024 का जो आयोजन होगा ये बिहार में किया जाएगा, पैरा गेम्स का दूसरा संस्करण होगा। और खेलो इंडिया यूथ गेम्स ये भी बिहार में ही आयोजित किए जाएंगे। हाल ही में इंटरनेशनल सोलर एलायंस का 104वां पूर्ण सदस्य कौन सा बन गया है? तो आर्मेनिया। अभी ऊपर मैंने आपसे पूछा था ना, तो आर्मेनिया ने भारत से आकाश मिसाइल खरीदी है और साथ ही साथ जो आर्मेनिया है वो भारत में आईएसए का 104वां सदस्य देश भी बन चुका है। तो ये भी आप याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि फिलहाल आईएसए का जो 100वां देश बना था ये पराग्वे बना था, 101वां नेपाल, 102वां एंटीगुआ और बारबुडा, 130वां बना था सीरिया और चौथा बना था आर्मेनिया। अब देखो यहाँ पर सारे प्रश्न समाप्त होते हैं और उम्मीद करता हूँ कि सेशन आपको अच्छा लगा होगा। पूरी पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन और पहले कमेंट में है। आपको इतने प्रश्न नहीं मिलेंगे, आपको बहुत सारे अन्य प्रश्न भी मिलेंगे। लगभग 20 से 25 पेज में पूरा करंट आपका यहाँ पर खत्म हो रहा है, तो फटाफट डाउनलोड कर लेना और उसे एक बार पढ़ लेना। और अगर आप प्रिंट आउट लेंगे तो 10 से 12 पन्ने में आपका प्रिंट आउट आ जाएगा, दोनों तरफ करवाएंगे प्रिंट तो। फिलहाल चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक और शेयर तो जरूर कर दीजिएगा और हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। और अब इसके बाद इस चैनल पर जो हम अपलोड करेंगे, किस मंथ का करेंगे, तो देखो अब हम 3 महीने का जो Current Affair है उसको एक साथ अपलोड करेंगे। बने रहिए हमारे साथ। Thank you.